सब्सक्राइब करने वाली हूं दुर्गा पुझा मेकप प्रूक तो गाइस सब्सक्राइब करेंगे मेकप के बहुत ही ज़्यादर जरूरी है। सबसे पहले मैं यूज रही हूं गुडवीप का कुकुमबर टोनर जो की अपके फेस को काफी जयादा हाइडरेट रखेगा क्योंकि तेरे तेरे सख्दिये के मौसम आ रही हा जिससे अपका फेस ज्राय होगा अगर आपका फेस ज अच्छा सा नहीं होगा उसके बाद मैंने लिप बंब की यूज की है एंदेन मैंने यूज किया है मामार्थ का एज रिवाइनिंग सीरम इफ यूर 25 प्लस आप वो यूज कर सकते हो और ना भी हो तो भी आप कर सकते हो यूज क्योंकि वो पीटा सटिफाइड प्रेंड है जो आपके स्किन को काफी अच्छे से प्राव बोन को हाइलाइट करने के लिए और अपका जो मेकप लूक है उसको ज्यादा आई मेकप को पॉप अपकरने के लिए अगर आप कंसीडर अप्लाइब करोंगे तो वह ज्यादा अच्छा होगा और इफ यू आर बिगिनर सो गाईज आप अपके आई मेकप पहले करें अगर आपके आई मेकप लुप में कुछ आपको अच्छा ना लगे तो आप उसमें डिफरेंस करना चाहते हो तो आप उसको पूच के फिर फिर से करना चाहते हो तो उसमें आपको दिक्कत नहीं होगी अगर आपने बेस मेकप नहीं किया होग तो यह अच्छी स्री टीप है अब जरूर फॉलो करना देन मैं उसे ब्यूटी ब्लेडर के हैब से अच्छे से डेप डेप करके ब्लेंड कर लिया है पूरा कंसीलर अगर आपको ब्यूटी ब्लेंड को कैसे यूज करना है वो नहीं आता हो सो मैं कहादती हूँ कि आपको उसे वाउं वाटर में या फिर नॉर्मल वाटर में स्क्वीज आउट करना है और फिर उसे अपने जो भी मेक अप प्रोड़क्स लगाए उस पे पूरा स्क्वीज आउ से सेट कर रही हूँ देन अब बारी आती है प्रोड़की उसके लिए मैंने कॉफी कलर लिया है अब ब्राउन कलर भी कह सकते हो अगर आप पॉमीट पे या फिर आइब्रो पैंसिल पे घर्च ना करने चाते हो पैसे सो यह सबसे अच्छा सस्ता और रास्ता है आपके ब्रा ब्राउन या फिर ब्लेक आइशेडो पिक कर लो जो आपकी आइब्रोज को सेट होता हो और अच्छा से इसके एजिस को क्लियर करते हुए आप अपने आइब्रोज बनाए तो बिल्कुल ही वैसा लुक आएगा जैसा आप अपने आइब्रो पैंसल से या फिर ब्राउपाम किया है और मैंने उसे एक फ्लैट ब्रश की हैप से अपनी आई लीड पे कवर किया है आपको फेस्टिवल मेकप लुक ट्राइब्रोज कर रहा है सो मेक शूर कि आप ऐसे कलर चूस करें आप जो आपकी आइस को सूधिंग करें और मैं दुरगा मों पूजा मेकप लुक कर मैं पूरा अटेंशन डालोंगी अपनी आई लाइनर पे आप अपना आई मेकप लुक थोड़ा लाइट भी रखेंगे या फिर आप उतना उस पे वर्क भी नहीं करेंगे तो पी ज्यादा अच्छा लगेगा अगर आपकी विंग लाइनर पॉर्फेक्ट हो तो और इसके अच्छे से गोर्डन के साथ ब्लेंड किया है ताकि हमारी आउटर इजीज भी अच्छे दिखे आप देख सकते हो मैंने दोनों कलर को अच्छे से मर्ज किया है उसके बाद वैसे मैं अपने सेकंड आई पर पूरा मेकप लुक वैसा कम्प्लीट कर दूंगी एंड गाइस अगर आपी तक आपने मेरा जो मैंने लास्ट मेकप किया है वह करवाचोत मेकप लुक वह आपने ना देखा हो तो प्लीज देख लीजे उसके आगे भी आपको कई सारे ज्यादा मेकप लुक्स देखने को मिलेगी सो गो एंड चेक इट आउट और फिर मैंने उसको यूरी गोल्डन कलर लिया है और अपला किया है अज़ आपने देखा होगा कि हमारी यहाँ पे हमने ऐलेचर तो दिखा लूब्स जाएंगा उसमें ज्यादा वराइटीज की आई लाइनर साप देख सकते हो देन अब मैं यूस कर रही हूं और वांडेशन यूरी तरवाइ not my new subscriber तापको पता होगा कि मैंने कौन सा यूज किया है फाउंडेशन इस Fit Me 5 Maybelline Fit Me 5 फाउंडेशन जिसको मैंने अप्लाइ करके अच्छे से डप डप करके पूरे फेस को सेट किया है अधर एक बार आप लोगे तो आपका एक दो साल तो अच्छे से चल जाएगा इस फाउंडेशन के साथ मेरे से स्किन को एक काफी जादा मेंच करता है काफी ज्यादा इस से ऑच्छा स कॉंपलdf मेंट भी देथा है इसेड़ देखो वह भी मेरे मेंकप लोग क काफी ज्यादा कम्पलframes्ट कर दिल किरे लसमें और अभी भी करी रही है I think so, मेरा eye makeup आज काफी ज्यादा अच्छी तरीके से टर्न आउट हुआ है तो मैं again compact ले रही हूँ street wear का और अपने base को अच्छे से सेट कर रही हूँ आप क्यों लगाते हो कोई भी foundation के उपर loose powder या फिर compact क्योंकि वो होता है liquid form में foundation और उसको सेट करने के लिए हम loose powder या फिर compact का यूज करते हैं और अब मैं यूज कर रही हूँ Miss Rose की palette में से blush आपने देखा होगा blush को पहले मैंने एक बार wash out किया and then मैंने लगा ताकि पूरा product हमारे घाल पे stick ना हो जाए उसके लिए एक बार आपको उसको wash out करना है then आपको अपने face पे apply करना है अब मैं यूज कर रही हूँ काजल क्योंकि हमारा eye makeup लूप थड़ा सा पाकी है वो अब हम complete करेंगे मैंने यहाँ पे लेक में की काजल यूज की है और मैंने थोड़ा ज्यादा डार्क रखा है क्योंकि दुर्गा makeup look में नॉर्मल या बेंगाली makeup look करते हो और वो लोग अपनी eyes को ज्यादा pop-up करते हैं with liner and kajal so मैंने पे आज वैसा करने के ट्राइ किया I hope guys आपको मेरे यह makeup look पसंदारा होगा आ रहा हो है so guys go and comment down मैं आपको सरूर reply करूंगी I am sure I am promising you that मैं आपको reply दूंगी और मुझे इससे काफी जादा motivation मिलती है then I am doing mascara mascara के लिए मैंन मेरे all time favorite mascara लिया है इसका one भी काफी जादा अच्छा है and आप easily से use कर सकते हो then मैं black eyeshadow ले रही हूँ और मैं उसे अपनी lower water line पर जहां पर मैंने काजल लिए उसके नीचे उसके depth लिए यूज कर रही हूँ ताकि हमारी आई ज्यादा पॉप पॉप करे और पूरा makeup eye makeup अच्छा लगे अगर आप black eyeshadow यूज ना करना चाते हो तो जो color आपने eyeshadow में यूज किया है like golden and red आप यूज कर सकते हो in normal makeup and then मैं यूज कर रही हूँ samphora का bronzer उससे ही मैं अपने nose की bronzing कर रही हूँ अपने cupids की bronzing कर रही हूँ अपने forehead की bronzing कर रही हूँ ताकि अगर आपका face थोड़ा मोटा हो तो वो थोड़ा shape में आ जाए और मोटा ना भी हो पूरा एक टाइप का हो गया होगा उससे हमारे face को एकदम shape में मिलेगा then मैं यूज किया है Swiss Beauty का makeup fixer और फिर मैं यूज कर रही हूँ highlighter जो की है Samphora का उससे अपके जो भी high pointed areas है उसे आपको अच्छे से highlight करना है ताकि आपके makeup में glow भी दिखाए दे and guys अगर आप ये makeup look क्या फिर मेरे YouTube channel में सी कोई भी makeup look recreate करें तो मुझे इंस्टाग्राम पर जरूर tag करें मेरा इंस्टाग्राम पर जरूर टैग करें मेरा इंस्टाग्राम आइड है सिस्टा यूनिकॉन आप मुझे वहां पर भी DM कर सकते हो I will reply you on my DMs and the last guys here is my lipstick time and lipstick मैं ने यूज़ की है purple की इसका formula भी काफे ज्यादा अच्छा है और ये काफे ज्यादा affordable है तो मैं personally आपको कोहूंगी कि आप प्लीज ये lipstick try कीजे if you are searching for any matte lipstick and I already हो गई I hope guys आपको मेरा ये makeup look पसंद आया होगा feedback जरूर शेयर करें मेरे साथ आपको मेरा आज का दूर्गा makeup look कैसा लगा जो मेरे लिए थोड़ा सा different था और आपको भी कुछ different दिकी रहा होगा आज के makeup look में अगर आप मेरे चैनल पे नए हो अगर आपको मेरे चैनल का सब्सक्राइब कर दिजिए और आप मेरे नए सब्सक्राइबर्स हो तो मुझे comment section में comment करके जरूर बताए तो मैं next video में आपको shout out दूगी जरूर से और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजए इसके अच्छे अच्छे फोटोज और रिल्स देखने के लिए मुझे इंस्टाइबर पे जरूर फॉलो करें मेरे इंस्टाइबर मांड़ी है सिस्टा यूनिकर्ण मुझे नेक्स्टेवन में ठील पाइ ट्यूकर्ण प्रेवाए आप्रेवाए प्रेवाए चीटाइबर शक्सेड़ चीटाइबर सब्सक्ताइबर समीद्सक्ताइबर